Hello, Welcome, Let's discuss class 11 and chapter 3, trigonometry function, question number 2, so question is, find the degree measure corresponding to the following radian measured, so degree में दिया हुआ है, radian में दिया हुआ है, इसे हम लोग degree में निकालेंगे, और यहाँ पाई का value कहा लेना है, 22 बटा 7, so चली करते हैं, इसे पहले बताना चाहिए, class 11 के playlist बनी हुई है, नहीं देखा है, तो जाकर वहाँ एक बार जरू देखने, तो इस question में दिया हुआ था, किस में radian में और निकालना किस में है, डिग्री में, तो बस वहीं बात याद रखनी है, निकालना किस में है, डिग्री में, ठीक है, निकालना किस में है, डिग्री में, तो degree को क्या कर गाएंगे, हम लोग, 180 को उपर रखेंगे, क्योंकि degree में निकाल ला है यहां बहुत से स्टूढेंट्स बहुत कंप्यूद होते हैं. इसलिए याद रखेगा जसज में कॉष्चण पूछेगा उसे चीज को उपर रख देंगे. उसी नमबर को उपर रख देंगे. डिग्री में पूछा तो डिग्री को उपर रेडियन को उपर बस देखिए यहां परीबन गया हमारा पाई का वैल्यू क्या दिया हुआ था 22 बाई 7 दिया हुआ था तो 180 डिवाइड बाई 22 और जो 7 डिवाइड में जाएगा वो उपर से ला गया बस काट कुट केजिए देखिए आपको कितना जल्दी से आंसर आने की संभावना है तो यहां से काटा 11 टूजा 22 और 90 टूजा 180 थोड़ा सा और काटते है तो 45 और नीचे 8 तो हमारे पास क्या आ गया हमारे पास आ गया इसे मल्टिप्लाई करेंगे 35 कैरी 3 3 31 और डिवाइड वाइड बस डिवाइड कीजिए थोड़ा सा इसमें याद रखने की बात है कि 1 डि मिनट इसे कहते हैं सेकेंड ठीक है दो डैस उस पर हो गए वह सेकेंड बस अब करते चाहिए डिवाइड कीजिए डिवाइड जब करेंगे तो हमारे पास क्या आ जागा रिवाइड करके देखें आप लोग भी सो इस तरह मिक्स फ्रेक्शन में आएगा अब क्या करना है ब बस इसको मल्टिप्लाइ कर देंगे किसको किस से सिक्स्टी से बस सॉल्ब कीजिए देखें यह तो पहले से डिग्री में आ चुका है यह क्या हो गया 180 180 डिवाइड वाइड वाइड अब इससे हम लोग क्या करेंगे डिवाइड करेंगे तो डिवाइड किया तो क्या आ गया हमारे पास डिवाइड किया तो आ गया कुल फ्रक्त से टुजा 16 हमारे पास यी मिन अग्या अब हमारे पस क्या बच्तारम हमारे पस क्या आज़ा देखियं तो हमारे पस अत्र में बच्ता इस से क्थ और सघ्ए पड़कर निनक्नर निने minute is equal to 60 second होता था तो 60 से multiply करेंगे ठीक है अब इसे कट दीजे 4-2-8 और 30 बार में कट गया ये 60 तो हमारा answer क्या आगया 30 degree 22 minute 30 second ओके सो थोड़ा सा ध्यान देंगे तो question बहुत ही easy है ये हो गया इसका answer ठीक है इसी तरह से ये question करते हैं तो देखिए हमें डिग्री में निकालना है तो पहले क्या हो जाएगा 180 उपर हो जाएगा और रेडियन नीचे हो जाएगा पाई नीचे हो जाएगा मतलब 22 और नीचे 7 गया ये कहां से ला जाता है उपर बस काटिए थोड़ा सा 11 आगे नीचे और इससे काटेंगे तो टू आगे ओके तो हमारे इस पास चू मल्टिप्लाइ करके क्या आया मल्टिप्लाइ करके आ रहा है 252 और जीरो डिवाइड बाई 11 बस डिवाइड कीजे देखिए यहां से डिवाइड करके दिखा देती हूं आपको तो डिवाइड जब हम लोग करेंगे तो क्या होएगा टू टाइमस में 22, 32 आगया फिर टू टाइमस में 22, 100 आगया यह वाला नीचे 0 तरता है फिर 9 टाइमस में 99 क्या बच गया हमारे पास 1 तो हमारा क्या आगया देखिए 229 डिग्री ठीक है रिमेंडर क्या बचा हमारे पास 1 और नीचे क्या हो गया 11 यह डिग्री में निकल ग देखिए 60 से जब मल्टिप्लाई किया तो 60 डिवाइड वाइबन अब 11 से 60 को डिवाइड कीजिए तो क्या आजाएगा 5 टाइंस वे 55 रिमेंडर क्या बचा 5 तो हमारे पास आगया 2, 2, 9 डिग्री ठीक है 5 मिनट और रिमेंडर क्या था हमारे पास 5 और नीची क्या है 11 अब इसे चेंज करेंगे किस में? सेकेंड में तो फिर से 60 से मल्टिप्लाई करेंगे हम लोग तो हमारे पास क्या आगय है 2 to 9 degree 5 minute और यहां से जब multiply किया तो 300 divided by 11 फिर से 11 से इसके divide करेंगे तो हमारे पास क्या आगय है 2 to 9 degree 5 minute 3 11 2 जा 22 क्यारी कितना 80 11 7 जा 77 तो इस तरह से हमारा answer आएगा ठीक है अगर calculation में कुछ आगे पिछ होता है तो वो देख सकते हैं आप लोग क्योंकि आप लोगो method पता चल गया कि अब कैसे निकालना है तो यह हो गया इसका answer में 3618 और 10 बस multiply करेंगे तो हमें क्या मिल गया 300 किसमें चेंज करना था degree में तो यह हो गया इसका answer ठीक है fourth number भी बहुत easy है ठीक है degree में चेंज करना है तो 180 उपर रहेगा और डिवाइड वाइड वाइड पाई फिर से पाई से पाई कट गया यह 6 के टेबल से 3 टाइमस मगटा और एक 0 और multiply करेंगे तो 210 डिगरी हो गया इसका answer होप समझा रहा होगा अच्छे तरीके से वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए शेयर किजिए अपने दोस्तों के साथ तक कि ज्यादस ज्यादस लोग इस चानल से जूड़ सके थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग